मन की जीत जीत है और मन की हार हार है दोस्तों। इसलिए कोई भी प्रॉब्लम हो, पैनिक नहीं करना है। पैनिक करने से जो है अपना जो दिमाग है वो काम करना बंद हो जाता है और छोटी समस्या भी बहुत बड़ी समस्या दिखती है। तो इसीलिए दोस्तों, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, पैनिक नहीं करना है, ऊपर वाले पे भरोसा रखना है और फिर जो है उस प्रॉब्लम के बारे में सोचना है। अब जैसे कि बात चल रही है कि इस बार हो सकता है कि सेवन टू नाइन जेपीएससी का जो एग्ज़ाम हो उसका लेवल थोड़ा हाई हो, तो क्या हो गया? मैंने आपको पहले भी कहा था कि हम लोग को ज़रूरी है कि जो यूपीएससी के प्रीवियस सॉल्व पेपर हैं, अरिहंत पब्लिकेशन का आता है और दिशा पब्लिकेशन का आता है, दोनों में से कोई एक ले लीजिए और उसको सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। उसमें मतलब 25 साल के क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं, उनका सोल्यूशन भी दिया गया है। तो मेरे ख्याल से इतना सफिशिएंट है दोस्तों। अगर हम डेली जो है एक साल का जो क्वेश्चन एनालाइज करते हैं, उसको बढ़िया से समझते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि पीटी जो है वो एक क्रैक नहीं हो पाएगा। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है दोस्तों, और ज़रूर से जो यूपीएससी के प्रीवियस सॉल्व पेपर हैं उनके क्वेश्चंस को देखना है, समझना है और उनको सॉल्व करना है। और साथ में साथ अपनी जो पढ़ाई है, दो शिफ्ट वाली जो मैंने कहा था कि एक तो आपको झारखंड का पढ़ना है और आपको इंडिया का पढ़ना है, वो जारी रखना है। लेकिन उसके साथ ही जो है अब आपको जो है क्वेश्चन बैंक देखना बहुत कंपलसरी हो गया है, क्योंकि जब आप यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन देखे रहेंगे ना, तो मान लीजिए जेपीएससी अपना लेवल हाई करता है तो आपको कोई मतलब अजीब सा नहीं लगेगा, आप उसको सक सकेंगे। लेकिन अगर आप यूपीएससी का सॉल्व पेपर नहीं देखे रहेंगे और तब अचानक से इन केस जेपीएससी का जो क्वेश्चन का लेवल बढ़ता है, भाई साहब बैंड बज जाएगा। तो इसीलिए अब ये मैंडेटरी है, आपने अगर नहीं लिया क्वेश्चन बैंक तो ज़रूर से ले लीजिए। अरिहंत पब्लिकेशन का भी आता है, दिशा पब्लिकेशन का भी आता है, दोनों ही बुक अच्छी है। और डेली का अगर एक दिन में नहीं हो सकते दो दिन में करिए, फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन करके, लेकिन देखिए, उसको एनालाइज कीजिए, समझिए, बहुत हेल्प मिलेगा। और फिर वही बात, जम के मेहनत कीजिए, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है और कट ऑफ जो है अच्छा खासा रहेगा। तो मेहनत होगी, जीत होगी। All the best and thank you.